करोड़पति को भी भिखारी बना देता है घर के सामने लगा यह पेड़। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel vedicculture में। दोस्तों, पेड़ पौधों का हमारे जीवन में बहुत खास महत्व है। पेड़ हमारे जीवन का आधार है। पेड़ पौधों के बिना मानव जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती। वास्तुशास्त्र व ज्योतिष शास्त्र में पेड़ पौधों से संबंधित कुछ ऐसी बातें बताई गई हैं जो आपके घर में सुख समृद्धि ला सकती हैं। साथ ही वास्तुशास्त्र में उन पौधों के बारे में भी बताया गया है जिनको घर में लगाने से घर में अशांति व दरिद्रता फैल जाती है तथा माता महालक्ष्मी घर से दूर चली जाती है। खट्टी मीठी इमलियां हम सभी को पसंद है। हम में से ज़्यादातर लोगों के घर के आसपास इमली का पेड़ होता है। वास्तु व ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इमली के पेड़ पर बहुत सी नकारात्मक शक्तियां, भूत, प्रेत, पिशाच आदि का वास होता है और इसका दुष्प्रभाव इस पेड़ के आसपास रहने वाले घरों के लोगों पर पड़ता है। जिनके घर इमली के पेड़ के आसपास होते हैं, ऐसे घरों में रहने वाले लोगों के जिंदगी में कभी प्रगति नहीं होती। उन घरों में रहने वाले लोगों के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। इन घरों के आसपास रहने वाले लोगों की तबीयत दिन प्रतिदिन बिगड़ती है और कई असाध्य व लाइलाज रोगों से ऐसे परिवार के लोग ग्रसित रहते हैं। परिवार में लड़के लड़कियों की शादी होने में अड़चने आती हैं, नौकरी व धंधों में नुकसान होने लगता है तथा धीरे-धीरे नौकरी छूटने व उद्योग धंधे बंद होने की स्थिति आने लगती है। ऐसे घरों में हमेशा लड़ाई झगड़े, वाद विवाद, कलह का वातावरण बना रहता है और घर के लोग बिना किसी कारण एक दूसरे से लड़ने झगड़ने लगते हैं। दोस्तों, कुछ लोगों के घरों में आंगन या खाली जगह होती है तो वो उस स्थान पर इमली का पेड़ लगा देते हैं। दोस्तों, अगर आप ऐसा करने की सोच रहे हैं तो ऐसा मत कीजिए, परंतु यदि आपके घर के आसपास पहले से ही इमली का पेड़ लगा हो तो क्या करें। दोस्तों, इमली का पेड़ या किसी भी हरे भरे पेड़ को काटना नहीं चाहिए। पर्यावरण की दृष्टि से ऐसा करना बहुत गलत है। तो ऐसे समय में आप अपने घर में तुलसी का पौधा या केले का पौधा लगा सकते हैं। तुलसी का पौधा स्वयं माता महालक्ष्मी का ही स्वरूप होता है। त्रिदेव ब्रह्मा विष्णु महेश इसमें वास करते हैं। इमली के पेड़ से निकली नकारात्मक ऊर्जा को यह तुलसी का पौधा आराम से नष्ट कर सकता है और आपके घर को बुरी शक्तियों व नकारात्मकता से बचाता है। तुलसी के पौधे की नियमित पूजा करें, उसे जल चढ़ाएं, शाम के वक्त उसके पास दिया जलाएं।
ऐसा अगर आप करते हैं तो फिर आप आराम से इमली के पेड़ से निकली नकारात्मक ऊर्जा के प्रभाव से बच सकते हैं। यह हमारा उद्देश्य किसी भी तरह का भ्रम पैदा करना नहीं है, बल्कि जो हमारे ऋषि मुनियों और ज्योतिषाचार्यों ने ज्योतिष व वास्तुशास्त्र में लिखा है वह जानकारी आप तक पहुंचाना है। दोस्तों, आशा करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसे ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।